नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। बॉलीवुड सिंगर मीका सिंह पिछले कुछ वक्त से बीमार चल रहे हैं। मीका सिंह ने खुद बताया कि उन्हें गले में इन्फेक्शन हो गया है, ऐसे में वो कॉन्सर्ट में परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। सिंगर ने बताया कि अचानक तबीयत बिगड़ने के चलते उन्हें अपने कॉन्सर्ट पोस्टपोन करने पड़े, जिसकी वजह से उन्हें 15 करोड़ रुपए का नुकसान हो गया है। दरअसल मीका इन दिनों वर्ल्ड टूर पे थे। सिंगर ने बताया कि बिजी शेड्यूल के चलते उन्होंने अपने शरीर को बिल्कुल भी आराम नहीं दिया, जिस कारण से उनकी तबीयत बिगड़ गई। मीका ने अपनी सेहत के बारे में बात की और कहा, मेरे 24 साल के करियर में ऐसा पहली बार हुआ है, मुझे मेरे शोज़ पोस्टपोन करने पड़े क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। मैं यूं तो हमेशा से ही अपनी सेहत को लेकर बहुत सतर्क रहता हूं, लेकिन बीते दिनों मैंने यूएस में बैक टू बैक शोज़ किए, बिल्कुल भी आराम नहीं किया। नतीजा ये हुआ कि मेरी तबीयत बिगड़ने लगी। मीका ने बताया कि वह अमेरिका के डॉलर्स में परफॉर्म कर रहे थे, उस दौरान उनकी तबीयत बिगड़ गई। डॉक्टर ने उन्हें मना किया कि वह अब न तो अगले शोज़ के लिए 25 घंटे का ट्रेवल करके ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं, ना ही वह ठीक होने तक इंडिया आ सकते हैं। मीका ने बताया कि इसी कारण से भारत नहीं लौट पा रहे हैं। मीका ने बताया कि शो टालने करने के चलते उन्हें 15 करोड़ का नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा, मुझे कई लोगों के पैसे लौटाने पड़े हैं, हमारे बैक टू बैक शोज थे, लेकिन मुझे खुशी है कि सभी ने मेरा सपोर्ट किया और फैंस ने भी मेरी प्रॉब्लम को समझा। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।